हेलो बच्चों, आज हम लोग डे फोर को शुरू करने वाले हैं और बहुत ही इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट चीज़ों को भी सीखने वाले हैं, ठीक है। तो बेसिकली जिन बच्चों को ये नहीं पता है कि वो पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, तो हम लोग यूट्यूब पर एक बैच शुरू किए हैं यू कैन डू नाम कर का, जिसमें हम लोग लैंग्वेजेस के पोर्शंस को कवर अप कराने की कोशिश कर रहे हैं टेन डेज़ के अंदर, और पॉसिबल भी है अगर कोई चाह दे तो, ठीक है। तो इससे पहले हमने तीन वीडियोस ऑलरेडी कंपोज कर चुके हैं, इंग्लिश पर, उर्दू पर, हिंदी पर। तो वो प्लेलिस्ट को चेक करके आप उनको देखिए, कॉन्सेप्ट को क्लियर कीजिए। बहुत सारे Grammar पोर्शंस को मैंने उसमें समझाया है। तो आपको इसको अटेम्प्ट कैसे करना है कि जो भी मैं यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ वो जनरली मैं बोल कर ही पढ़ाऊँगा, जनरली मैं बोल कर ही पढ़ाऊँगा, और आपको उसको नोट डाउन करना है, या तो उसको समझो या तो नोट करो, कुछ भी करो, लेकिन उस सबको दिमाग में बैठा लो जो भी मैं बोलूँ, ठीक है। क्योंकि एज इट इज़ क्वेश्चंस तो नहीं आ सकते, मैं मानता हूँ, लेकिन इन कॉन्सेप्ट से हट कर कुछ आ ही नहीं सकता है, ठीक है। तो चलो आगे सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Doctor Rajendra Prasad was the first president of the India, pick out the adjective. Adjective होता क्या है? जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है, ठीक है, वो हमारा एडजेक्टिव है। अब इसी कॉन्सेप्ट को हम लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो इनमें से तो कोई एक्टिव हो नहीं सकता है, एथी एडजेक्टिव इनमें से तो कोई हो नहीं सकता है। और प्रेसिडेंट होना ये एक कॉमन नाउन है, प्रेसिडेंट होना ये एक कॉमन नाउन है, ठीक है। तो यहाँ पर एक ही चीज़ दिख रहा है कि फर्स्ट, यही यहाँ पर एडजेक्टिव हो सकता है, ठीक है। तो वन का option number C is the right answer, ठीक है। तो एडजेक्टिव का कॉन्सेप्ट इस तरीके से जांचा जाता है, क्वेश्चंस में कैसे अप्लाई किया जाता है ये भी मैं आपको सिखा रहा हूँ कि देखो क्या-क्या नहीं हो सकता है। इस तरीके से आंसर्स जल्द जल्द ज़्यादा एक्यूरेट हो पाते हैं कि क्या-क्या नहीं हो सकता है, ठीक है, क्या-क्या नहीं हो सकता है। आगे क्वेश्चन देखें, ही प्रेजेंटेड टू सॉल्यूशंस, ठीक है, the latter option number B is the right answer, ठीक है, the latter seems much better, यानी कि जो बाद वाला था वो बहुत ही अच्छा लगा, ठीक है। तो टू का option number B is the right answer. आगे देखें हम लोग सचिन तेंदुलकर इज, देखो तो हाइट वगैरह का कंपैरिजन आता है या फिर बॉडी के किसी पार्ट का अगर कंपैरिजन किया जाता है ना बाबू, तो उसमें किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं किया जाता है। इस बात को याद रखना कि बॉडी के किसी पार्ट को अगर कंपैरिजन किया जाता है तो जनरली उसमें कोई भी चीज़ का यूज़ नहीं किया जाता है। तो यहाँ थ्री का option number D will be right answer, none of this, ठीक है। क्योंकि और इस तरीके से का सेंटेंस है ना, तो देखो कि भाई इंग्लिश मीडियम से अगर पढ़ते हो तुम तो अभी तक तो तुमको थोड़ा बहुत इंग्लिश आता ही होगा, ठीक है।
तो जब आता है तो देखो क्या मतलब फ्लो आ रहा है। जैसे कि Sachin Tendulkar is younger than his wife, कहीं इसमें से कुछ गड़बड़ी या खटपटा लग रहा है, अगर नहीं लगे ना तो मार देना, जहाँ पर फंसे हो उसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। फिर यूज़ करो Sachin Tendulkar is more younger than his wife, is most younger than his wife. तो देखो क्या क्या एक्यूरेट तुम्हें लग रहा है, ऐसे चीज़ों से एक यूज़ किया जाता है ऐसे, ठीक है। तो थ्री का option number will be D answer. आगे देखा हम लोग प्लीज़ गिव माई बुक, तो मैंने आपको बताया था पिछली वीडियोज़ में कि माई हमेशा एज एन एडजेक्टिव यूज़ हो रहा है, माई हमेशा एज एन एडजेक्टिव यूज़ हो रहा है एट प्रेजेंट। तो फोर का option number D will be right answer, my, ठीक है, माई। यहाँ लिखो his dash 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 body was covered, तो यहाँ पर हो सकता है मेरे हिसाब से his whole body was cover up, ठीक है। होल कहाँ है भाई, हाँ होल हो गया, his whole body was cover up. तो फाइव का option number A will be right answer. हाँ, आगे क्या है हमारे पास, choose the superlative form of the much. Superlative form में क्या होता है, आगे हम लोग मोस्ट लगा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मच का क्या हो जाएगा, मोस्ट हो जाएगा, सिंपल सी बात है। आगे देखिए हम लोग कंपैरेटिव फॉर्म बोलता मच का तो वो हो जाता मोर, याद रखना। आगे देखिए he is dash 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 boy, तो यहाँ पर सीधा सिंपल सेंटेंस है ये एक, he is a strong boy, ठीक है, ही इज स्ट्रॉन्ग बॉय। बच्चे कहेंगे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉय, तो क्यों कॉम्प्लेक्स बना रहे हो भाई, ये सीधा कह रहा है कि मैं सिंपल सेंटेंस हूँ, ही इज स्ट्रॉन्ग बॉय, बात खत्म, ठीक है। तो सेवन का option number C will be right answer. आगे देखें superlative form of the handsome is, तो मैंने बताया था ना मोस्ट लगा दिया जाता है, तो मोस्ट हैंडसम, ठीक है। और अगर आपसे पूछ देता कि कंपैरेटिव फॉर्म बताइए इसका, तो वो हो जाएगा मोर हैंडसम, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आंसर होगा option number B most handsome. आगे हम देखें further is the comparative form of, किसका है भाई ये, तो वो होता है फार। फार का क्या होता है, फर्दर होता है, ठीक है। और अगर इसका सुपरलेटिव फॉर्म पूछ देता तो वो होता है फर्देस्ट, ठीक है। तो कंपैरेटिव फॉर्म ऑलरेडी फर्दर दिया हुआ है, इसका एकदम रूट फॉर्म पूछा था आपसे तो वो हो गया फार, ठीक है। तो नाइन का ऑप्शन नंबर ए हो गया। आसिम इज सीनियर, यहाँ पर क्या हो सकता है, then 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 option number B will be right answer. Asif is senior to, Asim is senior to Asif. ये एक जनरल केस होता है कि जैसे किसी एक बच्चे को हम लोग उसके गुण के आधार पर कंपेयर करते हैं। जैसे कि मैं बोल लूँ कि वो मुझसे पढ़ने में अच्छा है, तो पढ़ाई को हम लोग देख थोड़े सकते हैं भाई, सिर्फ ऑब्जर्व किया जा सकता है ना। इसी वजह से सीनियरिटी को भी ऑब्जर्व किया जा सकता है, ठीक है। तो ऐसे आपके पास दो बच्चे खड़े हैं, आप थोड़े ना बता सकते हो ये सीनियर है ये जूनियर है, ठीक है, कहीं नहीं बता सकते हो कौन क्लास में कौन पढ़ रहा है, आपको पता नहीं है। तो सीनियरिटी भी क्या है, एक हम बोल सकते हैं कि भाव समझ में आ रहा है कि सिर्फ हो सकता है ऐसा, दिखने वाली चीज़ ना हो, तो उन सब चीज़ों का अगर कंपैरिजन किया जाए तो बेसिकली टू का यूज़ किया जाता है यहाँ, ठीक है। तो Asim is senior to Asif, option number B will be right answer. यहाँ लिखा हुआ है चूज द एडजेक्टिव, देखो सर, एडजेक्टिव की जब बात करें तो फ्रीडम का मतलब होता है आज़ादी, तो आज़ादी मिल जाना ये कोई एडजेक्टिव की बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर हैप्पीनेस, खुशी, ये भी एडजेक्टिव नहीं है, क्योंकि एडजेक्टिव हमें बताता क्या है, नाउन या प्रोनाउन की खासियत बताता है। तो सैड हो सकता है क्योंकि मान लो कोई नाउन सैड होगा या फिर कोई प्रोनाउन, अ, बहुत ही ज़्यादा खुश होगा, तो इन सब चीज़ों से, तो यहाँ पर sad will be right answer. आगे देखें हम लोग, dash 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 box contains a gift, a लगा हुआ है ना बाबू, और कॉन्टेंस भी लगा है, तो हम बोल सकते हैं कि ईच, यहाँ पर हमेशा ईच यूज़ होता है ऐसे सिचुएशंस में। Each box contains a gift, क्या होगा, each box contain a gifts. आगे लिखा हुआ है what is the positive form of the worst. Worst का पॉजिटिव फॉर्म हमेशा बैड होता है, क्या होता है, बैड। आगे देखा हम लोग what is the positive form of the better, तो बेटर का होता है बेस्ट, ठीक है। ओ बेटर का सुपरलेटिव फॉर्म नहीं पूछा है, बेटर का आपको पॉजिटिव फॉर्म पूछा है तो वो हो जाएगा गुड, ठीक है। तो बेटर का अगर सुपरलेटिव फॉर्म पूछता तब हो जाता बेस्ट, लेकिन बेटर का अगर आपको पॉजिटिव फॉर्म पूछ रहा है तो वो हो जाएगा गुड, ठीक है। तो 14 का ऑप्शन नंबर डी। यहाँ देखो you are the topper of the class, not a big deal, allusion, oxymoron, metaphor, अच्छा ये सब आ गया। देखो आपको एक कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ कि एल्यूजन क्या होता है, अंडरस्टेटमेंट क्या होता है, मेटाफोर क्या होता है, ऑक्सीमोरॉन क्या होता है। बेसिकली इनको लिटरेरी डिवाइसेस कहा जाता है, ठीक है। लिटरेरी डिवाइसेस जिनका मीनिंग दूसरा होता है लेकिन बोले दूसरे जाते हैं ये, ठीक है। हम बोल सकते हैं कैसे इनका यूज़ किया जाता है। जितने आपके लेवल का है मैं लिटरेरी डिवाइसेस आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, हो सके तो नोट डाउन भी कर लेना, ठीक है। देखो सबसे पहले हम बात करें तो सबसे पहला लिटरेरी डिवाइसेस आपका कौन आता है, एलिट्रेशन। सबसे पहला, अ, लिटरेरी डिवाइसेस क्या होता है, एलिट्रेशन। एलिट्रेशन क्या होता है, इसको हम लोग कैसे पहचानें, तो देखिए सर, अगर वर्ण बार बार रिपीट हो रहे हैं सेंटेंस में, वर्ण बोले तो लेटर, ठीक है, एक लेटर अगर बार बार रिपीट हो रहा है आपके सेंटेंस में तो वो क्या कहलाएगा, एलिट्रेशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा वो, एलिट्रेशन कहलाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैं बोलूं तो holiday is a unique universe undone by you, ठीक है। बेसिकली यू यू बार बार रिपीट हो रहा है ना यहाँ पर, तो ये क्या कहलाएगा, एलिट्रेशन कहलाएगा। तो एलिट्रेशन क्या होता है, जिसमें वर्ड्स बार बार रिपीट्स हों। वर्ड्स ज़्यादा स्पेसिफिक, मोर स्पेसिफिक बोले तो हम लोग वर्ण, वर्ण को लेटर कहा जाता है, तो लेटर जिस सेंटेंस में बार बार रिपीट हो वो एलिट्रेशन कहलाता है, ठीक है, एलिट्रेशन कहलाता है। आगे बात आती है हाइपरबोल की। हाइपरबोल का मतलब क्या होता है कि बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके बोलना, बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके बोलना। जैसे कि आप अतिशयोक्ति अलंकार के बारे में सुने होंगे। अतिशयोक्ति अलंकार का मतलब क्या होता है कि इतना बढ़ा चढ़ा करके बोल देना। जैसे कि मैं बोलूँ वहाँ पर एक आपके चैप्टर में है कि नयनन से पग धोए, यानी कि आंसू से जो है कृष्ण ने सुदामा के पैर धो डाले, तो ये थोड़ी बढ़ा चढ़ा करके बोली गई ना भाई, इतना आंसू कैसे गिर जाएगा, ठीक है। तो ये हम पर अतिशयोक्ति अलंकार है। उसी चीज़ को बेसिकली हम बोले ना हिंदी में लिटरेरी डिवाइसेस को, तो ये अलंकार ही होते हैं, अलंकार को ही लिटरेरी डिवाइस कहा जाता है, ठीक है। तो अतिशयोक्ति अलंकार का भी मतलब होता है बढ़ा चढ़ा करके बोलना। अलंकार अगर आपके आगे वीडियो में आता है तो मैं आपको अच्छे तरीके से सिखा दूंगा, और ऐसा अलंकार सिखा दूंगा ना कि एक सेकंड में आंसर देखते मार दोगे, सही कह रहा हूँ, ठीक है, ऐसा सिखा दूंगा, ठीक है। तो अभी आप फोकस करो हाइपरबॉल पर। हाइपरबॉल का मतलब होता है किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा करके बोल देना। लेट it be example के तौर पर मैं बताऊं कि आप साइकिल से गिर गए और आप कहो कि मैं ऑपरेशन करवाने जा रहा हूं अपना, तो ये भाई बात चढ़ा कर बढ़ा चढ़ा करके हुआ ना कि भाई गिरा है साइकिल से, हो सकता है थोड़ा मोड़ा चोट लगा होगा, लेकिन ये तो कह रहा है मैं बैंडेज करवाने जा रहा हूँ, ऑपरेशन करवाने जा रहा हूँ, तो ये गधागिरी वाली बात है, ठीक है। तो ये इस बात को हम बढ़ा चढ़ा करके बोल रहे हैं, ये बहुत ही छोटी बात है, साइकिल से गिर गया क्या हो गया, बच्चे बहुत गिरते हैं साइकिल से, लेकिन आप इसको कह रहे हैं कि ऑपरेशन करवाने जा रहे हैं साइकिल की गिरने की वजह से, तो ये बात को बढ़ा चढ़ा करके हो गया। दूसरे तीसरे नंबर पर आता है हमारे पास इमेजरी। इमेजरी जो होता है वो हम लोग कंपेयरिंग पर्पस के लिए यूज़ करते हैं, और इमेजरी के दो टाइप्स हैं हमारे पास, सिमिली और मेटाफोर। और सिमिली जो है हम कब कंपैरिजन के लिए यूज़ करते हैं और मेटाफोर कब कंपैरिजन के लिए यूज़ करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। सिमिली जहाँ पर आपको कंपैरिजन दिखे सेंटेंस में और एज या फिर हम बोल सकते हैं कि लाइक, इन दोनों में से कोई सेंटेंस यूज हुआ है तो वो सिमिली होता है। आपके ट्वेंटी वो टू, ट्वेंटी ट्वेंटी टू का क्वेश्चन आप देखोगे ना तो सबसे पहले यही पूछा था सिमिली। तो जिस भी सेंटेंस में कंपैरिजन पर्पस के लिए एज या फिर लाइक इनमें से किसी एक का यूज किया जाए वो सिमिली होता है। मेटाफोर और एल्यूजन में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। एल्यूजन को मैं बाद में बताऊंगा, अभी आप मेटाफोर को समझो, ठीक है। तो मेटाफोर क्या होता है, जिसमें किसी एक चीज को हम लोग कंपेयर करते हैं, जिसमें किसी एक चीज को कंपेयर करते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं बोलूं ही रोअर्ड एट मी, ठीक है, वो मुझ पर चिंघाड़ा, तो मैं बोल सकता हूं कि वो मुझ पर शेर की तरह चिंघाड़ा। तो शेर ऐसा नहीं है कि उसके अंदर शेर की सारी क्वालिटी आ गई है कि शेर की तरह उखा रहा है, शेर की तरह नंगा घूम रहा है, शेर की तरह वो दौड़ रहा है, शेर की तरह चिल्ला रहा है, शेर की तरह सिर्फ वो चिल्ला रहा है, बाकी सारे काम नहीं कर रहा है। तो मेटाफोर का मतलब होता है कि किसी एक क्वालिटी को किसी के अंदर डाल देना, किसी एक क्वालिटी को किसी के अंदर डाल देना मेटाफोर कहलाता है, ठीक है। तो सिमिली और मेटाफोर आपका क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला है हमारे पास आयरनी। आयरनी का मतलब होता है कि जो प्रैक्टिकल ना हो सके, मतलब हम बोल सकते हैं ऊपरे ऊपरे रह जाएगा, ये प्रैक्टिकल वाली बात होगी नहीं, ठीक है। तो ये हमारा आयरनी कहलाता है। अ, जैसे कि मैं बोलूँ कि थी हाँ, मुकेश अंबानी को उनकी कंपनी से निकाल दिया गया, तो ये प्रैक्टिकल हो सकता है भाई, जिसकी कंपनी है उसी को कैसे निकाल दिया जाएगा, ठीक है। तो ये प्रैक्टिकल बात नहीं है, ये सब हम बोल सकते हैं कि एक, एक ना बेवकूफ़ बनाने के लिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो ये सब आयरनी कहलाता है। आगे देखें हम लोग ऑक्सीमोरोन, तो इसका मतलब होता है कि, ठीक है, तो ऑक्सीमोरोन का मतलब क्या होता है कि जैसे कि हम ऐसा वर्ड यूज़ करें उस सेंटेंस में जो कि एक दूसरे के अपोजिट हों। एग्जाम्पल के लिए मैं बोलूँ कि दे हैव, या फिर हम बोल they have the same difference, तो सेम का अपोजिट क्या होता है, डिफरेंस होता है, और डिफरेंस का अपोजिट सेम होता है। तो इस तरीके का एक ऐसा वर्ड, एक ऐसा सेंटेंस हमें मिल जाए जहां पर जो लास्ट वाला दो वर्ड्स है वो दोनों आपस में अपोजिट है ना, तो वो हमेशा ऑक्सीमोरोन होता है, ठीक है, ऑक्सीमोरोन होता है। जैसे कि मैं बोलूँ आगे अब दूसरा एक और लिटरेरी डिवाइसेस के बारे में, तो वो होता है ओनोमेटोपिया। क्या होता है वो? ओनोमेटोपिया। ओनोमेटोपिया का मतलब होता है कि जिसको सिर्फ हम बोलने के लिए यूज़ करते हैं उसका कोई मीनिंग ना निकलता हो, जिसको हम लोग मोहमल लफ्ज़ भी कह सकते हैं, ठीक है। तो जिसका कोई मीनिंग ना निकलता हो, सिर्फ हम बोल देते हो ऐसे बस, ठीक है। जैसे कि हम बोल देते हो टिकटॉक जो कि बैन हो गया, भीगो वीडियो, ये सब क्या है, ये सब, अ, हम बोल सकते हैं कि ओनोमेटोपिया है जो सिर्फ साउंड पर्पस के लिए यूज़ किया जाए। आगे देखें हम लोग पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन का मतलब होता है कि एक नॉन लिविंग के अंदर लिविंग की क्वालिटी को डाल देना। जैसे कि मैं कहूँ कि सुने होंगे आप, चंदा मामा दूर के पुआ पकैलन बुध, बुध के, मतलब चंदा मामा चांद कभी पुआ पका सकता है, रोटी पका सकता है चांद। ये सिर्फ हम बोल सकते हैं कि एक पर्सोनिफिकेशन है कि चांद को हमने जिंदा बताया कि वो रोटी पका रहा है, ठीक है। चंदा मामा दूर के पुआ पकैलन पूर के, हाँ, हमर बउआ खैलक केंगे दुनी कहता है सब, पहले कहता था सब, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं किसी नॉन लिविंग के अंदर से मैं कहूँ कि मेरा ये माउस अभी दौड़ कर भाग रहा था, ठीक है। तो ये सब बोल सकते हैं कि सिर्फ ये एक क्या है, पर्सोनिफिकेशन है कि हम एक नॉन लिविंग के अंदर लिविंग की क्वालिटी डाल रहे हैं, ठीक है। अगला है आपका एल्यूजन, ठीक है। एल्यूजन और मेटाफोर में कभी कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि मेटाफोर का मतलब होता है किसी एक क्वालिटी को किसी के अंदर डालना, ऐसे कोई आपको नहीं समझाएगा, ठीक है। किसी एक क्वालिटी को किसी के अंदर डालना मेटाफोर कहलाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बताया था। लेकिन एल्यूजन का मतलब होता है कि पूरा कॉपी करके डाल देना। जैसे कि मैं कहूँ कि अबुल कलाम तुम्हारे अबुल कलाम कौन है तुम्हारे क्लास में, तो मैं पूरे अबुल कलाम को ही उठा के तुम्हारे अंदर घुसेड़ दिया हूँ, ठीक है। मैं कहा हूँ कि जेफ बेजोस कौन है तुम्हारे क्लास में, मैं कहूँ कि मुकेश अंबानी कौन है तुम्हारे क्लास में, ठीक है। मैं कहूँ कि बताइए असदुद्दीन ओवैसी कौन है तुम्हारे क्लास में। मैं कहूँ कि बताइए मखदूम अशरफ कौन है तुम्हारे क्लास में। मैं कहूँ कि बताइए समर हाशमी कौन है तुम्हारे क्लास में। मैं कहूँ कि बताइए बशीर अहमद कौन है तुम्हारे क्लास में। ठीक है, तो इस तरीके के पूरे क्वालिटी को किसी के अंदर डाल देना, पूरी क्वालिटी को। जैसे कि मैं कहूँ विराट कोहली कौन है तुम्हारे क्लास में, तो विराट कोहली के पूरे क्वालिटी को हम किसी के अंदर डाल रहे हैं तो ये एल्यूजन होगा। ठीक है, यानी कि एल्यूजन और मेटाफोर का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए, और यही दो पूछता है जनरली, एल्यूजन और मेटाफोर और सिमिली। तो एल्यूजन क्या होता है, जब हम पूरी क्वालिटी को उठा करके किसी के अंदर डाल दें, और मेटाफोर क्या होता है, किसी एक क्वालिटी को, जैसे कि लायन के चिंगाड़ने की क्वालिटी को सिर्फ हमने उठाया था, पूरे लायन को नहीं उठाया था। अब मैं यही कह दूं कि who is lion in your class, तब यह क्या कहलाएगा, एल्यूजन कहलाएगा। ठीक है, एल्यूजन कहलाएगा। तो एल्यूजन क्या होता है, जब पूरी क्वालिटी को हम लोग किसी के अंदर डाल दें, और मेटाफोर क्या होता है, किसी एक क्वालिटी को किसी के अंदर डाल देना। लास्ट है आपका, सबसे लास्ट में अंडर स्टेटमेंट। अंडर स्टेटमेंट का मतलब होता है कि किसी बात को बहुत ही ज़्यादा घटा करके बोलना, किसी बात को बहुत ही ज़्यादा घटा करके बोलना। यानी कि लेटेड भी मैं बोलूँ कि मैं हेलीकॉप्टर पर से कूद गया, हेलीकॉप्टर पर से कूद गया और मुझे कुछ नहीं हुआ, मुझे कुछ नहीं हुआ, तो ये बहुत ही मतलब हेलीकॉप्टर पर से कूदेगा तो चिड़िया नहीं बचेगा तुम्हारा, कुछ भी नहीं बचने वाला, सब चीज़ तबाह बर्बाद हो जाएगा। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि मैं बच गया, गधागिरी वाला बात है ना, मैं, मैं बहुत घटा चटा के बात बोल रहा हूँ। ठीक है, यानी कि ट्रेन से मैं मुझे ठोकर लग गई और मेरा सिर्फ ये थोड़ा सा सर में दर्द आ रहा है बस, दूसरा कुछ नहीं हुआ है। ट्रेन से ठोकर लगेगा तो कुटी कुटी कट जाएगा। तो बात को घटा के बोलना अंडर स्टेटमेंट होता है। ठीक है, तो यही लिटरेरी डिवाइसेस थे आपके सिलेबस में। आगे देखें हम लोग, you are the topper of the class, not a big deal. अब मैं कह रहा हूँ कि आप क्लास के टॉपर हो और आगे मैं कह रहा हूँ कोई बड़ी बात नहीं है, तो मैं बात को घटा करके, मैं बात को घटा करके बोल रहा हूँ बेसिकली। तो जब बात को घटा करके बोला जाता है तो क्या हो जाएगा, अंडर स्टेटमेंट हो जाएगा। ठीक है, एल्यूजन क्या होता है कि जब हम पूरी क्वालिटी को किसी के अंदर कंपेयर करके डाल दें। मेटाफोर क्या होता है, जब किसी एक क्वालिटी को हम लोग किसी के अंदर डाल दें। जैसे कि ऑक्सीमोरोन क्या होता है कि जो कि प्रैक्टिकल ना हो सके। जैसे कि मैं बोल रहा एग्जाम्पल दिया था, जेफ बेजोस को एप्पल कंपनी से निकाल दिया गया, सॉरी अमेजोन कंपनी से निकाल दिया गया। ठीक है, तो ये प्रैक्टिकल नहीं ना हो सकता भाई, जो अमेजोन का मालिक है उसको कैसे निकाल दोगे तुम। ठीक है, तो ये होता है oxymoron. No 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 oxymoron को दूसरा और दूसरा बताया था मैंने कि सेम डिफरेंसेस वाले वर्ड्स आए तो ठीक है, आगे मैं बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा अंडर स्टेटमेंट। आगे देखें हम लोग, he gots tons of the money. अब एक टन पैसा आप, आप देखें, मैं तो नहीं देखा हूँ भाई। ठीक है, तो ये हम बोल सकते हैं कि बात को बढ़ा चढ़ा करके बताया जा रहा है। भले ही इलोन मस्क को कहे हुए कि he gots a tons of the money तो मैं मान सकता हूँ, लेकिन मुझ जैसा आदमी को या फिर कोई पढ़ाने वाला छोटा मोटा आदमी हो तो वो अगर टन्स ऑफ मनी रखता हो उसको मिल जाए तो ये फिर हम बोल सकते हैं कि बात को बहुत ही बढ़ा चढ़ा करके किया गया है। इंडिया में तो जनरली किसी के पास नहीं होगा, मुकेश अंबानी का आई थिंक होगा ही नहीं होगा, ठीक है। तो ये बात को बेसिकली बढ़ा चढ़ा करके बताया जा रहा है और बात को बढ़ा चढ़ा करके बताया जाए तो वो हाइपर बॉल होता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया। आगे देखा हम लोग, he was seriously funny, he was seriously funny. देखो इसमें अगर आप फंस रहे हो ना तो क्या करो, शुरू करो। जैसे कि मैं क्या हूँ, इल्यूजन हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है क्योंकि कंपैरिजन की बातें नहीं हुई। इमेजरी भी नहीं हो सकता क्योंकि कंपैरिजन की बातें नहीं हुई। ऑक्सीमोरॉन भी नहीं हो सकता है क्योंकि यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि डिफरेंस वाला बात ही नहीं है, यहाँ पर कहीं पर डिफरेंस कुछ दिख ही नहीं रहा है, तो बचा एक आयरन या ऑप्शन नंबर ए हो गया। तो इस तरीके से भी आंसर निकालना सीखो। अब मैं यहीं पर यही देखना रह जाता कि क्या होगा इसका आंसर, क्या होगा इसका आंसर, तो मैं बहुत पगला जाता। तब मैंने क्या ट्रिक, ट्रिक लगाया कि क्या नहीं है इसका आंसर, तब मुझे पता चला कि इल्यूजन भी नहीं है, इमेजरी भी नहीं है, ऑक्सीमोरॉन भी नहीं है, लेकिन ये बच गया ऑप्शन नंबर ए, तो आंख बंद करके कर देना 17 का ऑप्शन नंबर ए आयरनी। आगे लिखो, the cat meows incessantly she puts it. Cat की जो बोली होती है उसका आज तक कोई मीनिंग नहीं निकाल पाया कि वो क्या बोलती है, तो हम लोग सिर्फ उसको साउंड समझते हैं, तो जिसको साउंड सिर्फ समझा जाता है उसका कोई मीनिंग वीनिंग नहीं होता है, तो वो ओनोमेटोपिया होता है, ठीक है। तो 18 का बी हो गया। आगे देख हम लोग, traffic cop get suspended for not paying had his parking tickets. तो बेसिकली ये क्या है, आयरनी है। आयरनी क्या होता है कि देखिए ट्रैफिक पुलिस का काम होता है कि उस उन लोगों से पैसे लेना जो कि ट्रैफिक का उल्लंघन करते हैं। अब उसके से कौन पैसा लेगा भाई, ट्रैफिक पुलिस से कौन पैसा लेगा कि तुम उल्लंघन कर रहे हो पैसा दो, ये प्रैक्टिकल नहीं ना हो सकता है, ठीक है। तो 19 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये आयरनी है, जो प्रैक्टिकल ना हो सके वो आयरनी है। हाइपरबॉल का मतलब क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके बताना। ऑक्सीमोरॉन का मतलब होता है कि लास्ट में सेम वर्ड्स आ जाएं और वो दोनों अपोजिट्स हों, लास्ट में दो अपोजिट वर्ड्स एक साथ आ जाएं तो वो ऑक्सीमोरॉन हो जाएगा। अंडर स्टेटमेंट क्या होता है, बात को घटा करके बताना। आगे देख हम लोग, it is tough as an old boot, ठीक है। तो आंख बंद करके मार दो, यहाँ पर एज दिख रहा है ना, एज दिख रहा है ना, सिमिली हो गया, ठीक है। यहाँ पर अगर लाइक होता ना तब भी ये सिमिली हो जाता, ठीक है। तो simile is the right answer. यहाँ लिखा हुआ Mike is worker bee today, Mike is worker bee today. Basically मैं क्या कर रहा हूं कि माइक को कंपैरिजन कर रहा हूं मधुमक्खी से, ठीक है। माइक को कंपैरिजन कर रहा हूं मैं मधुमक्खी से, तो हम बोल सकते हैं कि ये बेसिकली एक इल्यूजन है, क्योंकि मैं पूरे मक्खी को कंपैरिजन कर रहा हूं माइक से, ठीक है। यानी कि पूरी क्वालिटी को उठा करके मैं उसके अंदर डाल रहा हूं, यानी कि बी जो है मधुमक्खियाँ वो बहुत ही ज़्यादा मेहनती होती है जनरली, तो मधुमक्खियों की पूरी क्वालिटी को उठा करके मैं माइक के अंदर डाल रहा हूँ, तो ये क्या हो गया, इल्यूजन हो गया, ठीक है। आगे देखा हम लोग, is there any Einstein in your class.
अ, इसका, अ, हाँ एल्यूजन ही होगा इसका, ठीक है, option number B is the right answer, ठीक है, एल्यूजन। आगे देखें हम लोग, is there any Einstein in your class, ठीक है, क्या तुम्हारे क्लास में कोई आइंस्टाइन है? मतलब पूरे मैं आइंस्टाइन को ही किसी के अंदर उठा करके डालना चाह रहा हूँ, ये क्या है? पूरी क्वालिटी को किसी के अंदर डालना एल्यूजन कहलाता है, ठीक है। 22 का option number C is the right answer. इसका मेरे हिसाब से थोड़ा सा शक लग रहा है कि ऑप्शन नंबर ए होगा, मेटाफोर, ठीक है। Mike is a worker bee today, सिर्फ टुडे के लिए कहा गया है तो हाँ 21 का ए मार लेना सही रहेगा, ठीक है। 21 का ऑप्शन नंबर ए, ये भी कुछ हद तक हो सकता है, लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट ये है ऑप्शन नंबर ए मेटाफोर, ठीक है। 21 का ऑप्शन नंबर ए हो गया। इसका क्या होगा, is there any Einstein in your class, तो ये तो सीधे दिख रहा है कि पूरी चीज़ को हम लोग कंपेयर करके किसी के अंदर डाल रहे हैं, एल्यूजन हो गया। क्या हो गया ये, एल्यूजन हो गया। आगे देखें हम लोग, Peter Piper picked a pack of picked papers. देखो ये पी कितनी बार रिपीट हुआ है, पी कितनी बार रिपीट हुआ है। जब चीज़ें बार बार रिपीट होना तब वो क्या कहलाता है, एलिट्रेशन कहलाता है। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है, अ, इसका मतलब होता है किसी नॉन लिविंग के अंदर हम लोग लिविंग की क्वालिटी को जान डाल दें, ठीक है, इस तरीके का। तो यहाँ पर option number C alliteration will be right answer. आगे देखें हम लोग, the new furniture of our house welcomed us with a smile, यानी कि हम कुर्सी खरीद के लाए और जब हम उस पर बैठने जा रहे हैं तो कुर्सियाँ कह रहे हैं हट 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 अभी मत बैठ भाई, बहुत ही मेरा सर दर्द कर रहा है, कुर्सी बोल रही थी। तो कुर्सी कभी बोल सकता है भाई? नहीं बोल सकता है। तो वो क्या है, पर्सोनिफिकेशन है, ठीक है। तो 24 का ऑप्शन नंबर बी हो गया। Giving human qualities to the non living ideas, यानी कि एक लिविंग क्वालिटी को किसी नॉन लिविंग के अंदर डालना पर्सोनिफिकेशन कहलाता है, ठीक है। आयरनी क्या होता है एक मरतबा और बता दूं, जो कि प्रैक्टिकल ना हो सके। एग्जाम्पल दिया था मैंने आपको कि जेफ बेजोस को अमेजोन से निकाल दिया गया, ये प्रैक्टिकल नहीं हो सकता है। एलिट्रेशन का मतलब होता है चीज़ों का बार बार रिपीट होना। ऑक्सीमोरॉन का मतलब होता है कि दो, हम बोल सकते हैं कि अपोजिट वर्ड्स एक साथ आ जाएं सेंटेंस में, ठीक है। तब ठीक है, आज के लिए इतना ही रहने दो बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना। और हाँ, एक बात बतानी थी और कि जैसे ही ये सीरीज़ हम लोग ख़त्म करेंगे 24 तारीख को, तो हम लोग एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम लोग जितने भी बच्चों ने इस सीरीज़ में कमेंट्स किया है उन सारे बच्चों का नाम भी वहाँ पर लेंगे वीडियो में लाइव, और उनका हम लोग शुक्रिया अदा भी करने वाले हैं, ठीक है। तो एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।